A very good afternoon to all of you. एक अच्छा खाना यानी कि एक अच्छी diet हम सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है और ख़ास करके teenagers के लिए जिनकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पर इसका सीधा असर पड़ता है। रिसर्चर्स ने बार बार ये प्रूव किया है कि एक अच्छा खाना अच्छी सेहत को प्रमोट करता है और साथ साथ एक अनहेल्दी फूड यानी कि अनहेल्दी खाना डिजीज body की तरफ इशारा करता है। doctor Rashmi Bhatia, आज आप हमारे साथ हैं बताने के लिए कि क्या हो सकता है एक अच्छा खाना teenagers के लिए। तो सबसे पहले मैं यही जानना चाहूँगी कि एक अच्छा खाना कितना असेंशियल है teenagers के लिए।
देखिए, जो टीनेज की स्टेज है उसमें हमारा जो है आगे की एज एंड ग्रोथ पे बहुत फ़र्क पड़ता है, क्योंकि इस एज पे हम इमोशनली, फिजिकली, मेंटली, साइकोलॉजिकली सारी चीज़ें एक साथ डेवलप हो रही हैं और साथ में ही मैं कहूँगी पढ़ाई का प्रेशर भी इस टाइम बहुत होता है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
और दूसरा मैं कहूँगी कि इस एज में आके लोग एक्सट्रीम्स हो जाते हैं, या तो बहुत ही ज़्यादा जंक फूड खाते हैं या एकदम डाइटिंग पे आ जाते हैं, क्योंकि कहते हैं ना too much of knowledge is also dangerous.
हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल। Exactly.
तो आजकल teenagers के साथ यही हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे मिथ्स भी हैं और बहुत सारे उनको लगता है कि हाँ ये खाऊंगी तो मैं मोटी हो जाऊंगी।
हम्म, हम्म।
अगर टेस्ट बड्स भी क्योंकि इस एज में इतने चेंज होते हैं कि बच्चों को लगता है कि चलो आज मैं पिज़्ज़ा खा लेती हूँ, कल बर्गर खा लेती हूँ।
एग्जैक्टली। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी।
और फिर वर्किंग मदर्स की वजह से भी एक ये थोड़ा सा मैं कहूँगी नेगेटिव हो रहा है teenagers पर, क्योंकि वर्किंग मदर्स इतना टाइम नहीं स्पेंड कर पाती, तो लगता है कि चलो बच्चों की चॉइस की चीज़ बना देते हैं।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। अपने बच्चों पर इतना टाइम नहीं स्पेंड कर पाती हैं। बिल्कुल आपने ठीक कहा कि बच्चे या तो जंक फूड पे पूरी तरह से डिपेंड करने लगे हैं या फिर वो पूरी तरह से डाइटिंग करने लगे हैं, जिनसे उनकी सेहत पर बुरा असर पड़ता है।
हाँ जी। हाँ जी।
ऑफ कोर्स पड़ेगा ही, because उनकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट सीधा एक Healthy diet से रिलेट करती है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप एक अच्छा आहार लें जिससे आपकी डेवलपमेंट ठीक तरीके से हो। अभी हमसे बात करेंगे रितु। जी रितु, बताइए क्या सवाल है आपका? हेलो जी, a very good afternoon Ritu, बताइए।
हाँ मैम, हेलो। यस मैम, मुझे ये पूछना था कि हरे आंवले और आंवले का मुरब्बा एक जैसा फायदा करता है या आंवले के मुरब्बे में फैट कंटेंट्स भी ज्यादा होता है?
हम्म। हम्म।
और दूसरा कि जब हरे आंवलों का सीजन खत्म हो जाएगा तो उनको कैसे स्टोर किया जा सकता है?
हम्म, वेरी नाइस क्वेश्चन।
उसको स्टोर करने के बाद।
हरा आंवला और हरे आंवले का मुरब्बा, एक तो इसमें डिफरेंस क्या है और एक तरह से ठीक मतलब बिल्कुल सेम असर करता है या फिर नहीं?
देखिए, जो आंवले का मुरब्बा होता है उसमें शुगर कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है, तो जिसका वेट ज़्यादा है अगर वो आंवले का मुरब्बा लेगा तो उसका वेट और बढ़ जाएगा।
हम्म। हम्म।
जो हरा आंवला है उसमें शुगर कंटेंट नहीं होता है, क्योंकि उसको तो हम किसी भी तरह से पका सकते हैं या सूप में डाल सकते हैं या जूसेस में डाल सकते हैं या उसका अ, कम तेल का अचार डाल सकते हैं, या जैसे कि कोई दाल बनाई है, हमने चटनी बनाई है या कोई वेजिटेबल है उसमें भी हम डाल के मतलब ले सकते हैं।
हम्म। जी। हम्म। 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 जी। ओके।
देखिए, क्योंकि आंवला में होता है विटामिन सी कंटेंट बहुत अच्छी मात्रा में होता है, बट बहुत अच्छा भी माना जाता है।
जी। हम्म। और आंवला हमारी body के लिए बहुत अच्छा भी कहा जाता है। हम्म।
और विटामिन सी देखिए क्या होता है, कुकिंग लॉस थोड़ा सा होता है, क्योंकि विटामिन सी को हम जब भी कुक करते हैं तो कुकिंग लॉसेस हो जाते हैं।
जी। हम्म। जी।
बट ये कि मैं कहूँगी मुरब्बा जो खा, खासकर जो स्लिम एंड ट्रिम है उनके लिए मुरब्बा बहुत अच्छा है, क्योंकि उसमें कुकिंग जो है हम कम कर रहे हैं और साथ ही साथ उनको देखो एनर्जी भी जा रही है, जैसे खासकर जिनका बीपी भी लो होता है और वेट भी नहीं बढ़ रहा है और जैसे थकान रहती है, कंसंट्रेशन नहीं बढ़ रही और बहुत ज़्यादा कोल्ड एंड कफ रहता है, तो उसके लिए उन लोगों के लिए आंवले का मुरब्बा is the best.
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म। Okay.
But जिनका वेट ज़्यादा है या बहुत ज़्यादा diet का कॉन्शियस है, वो रॉ फॉर्म में ले सकते हैं, जैसे वेजिटेबल, जैसे मतलब वेजिटेबल है, सूप है, उसमें डाल सकते हैं, या आप हाँ जी, और आंवले को आप ड्राई भी कर सकते हैं।
वो रॉ फॉर्म में हरा आंवला ले सकते हैं। हम्म। जी, जिसमें शुगर कंटेंट थोड़ा कम हो। ओके।
ड्राई करके जब आप जैसे गर्मियों में किसी वेजिटेबल में डालेंगे, आप आंवले का जूस बना के उसको फ्रीज़र में भी स्टोर कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। जी। जी।
और जैसे समर्स में आप वो एक जैसे आपने बर्फ़ की ट्रे में आप आंवले का जूस निकाल मतलब प्रिजर्व करके रख लीजिए और रोज़ आप एक बर्फ़ की क्यूब निकालिए आंवले की और किसी जूस में डाल सकते हैं, मैंगो पन्ना में डाल सकते हैं, या या ऐसे ही आप हल्का सा शुगर और पानी में डाल के ले सकते हैं, तो it will be just like जैसे फ्रेश लाइम वाटर होता है, तो वो आंवले का जूस टाइप हो जाएगा।
रोज़ाना ले सकते हैं। हम्म। जी। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। उससे उसका टेस्ट भी बदल जाएगा, एक फ्लेवर तरीके से आप ले सकते हैं। जी। जी। चलिए, आपने बहुत सही तरीके से एक्सप्लेन किया। अभी बात करेंगे पूनम से, जिन्होंने दिल्ली से हमें कॉल किया है। जी पूनम बताइए।
Good afternoon ma'am.
A very good afternoon Poonam, बताइए।
My age is forty two years.
हम्म।
मैंने मैम आर्ट yoga किया और थोड़ा सा diet भी किया and almost eight to ten K G reduce किया।
hmm. ओके।
अब मैं अब मैं diet अच्छे से फॉलो कर रही हूँ और हाइट वेट मेरा इस टाइम बिल्कुल बैलेंस है, बट जो एक फेस पे ग्लो था वो ख़त्म हो चुका है अब तक।
हम्म। हम्म।
एंड I know कि diet के through I want to know कि किस तरह से मैं उसको वापस ले सकती हूँ।
चलिए, अगेन अ गुड क्वेश्चन कि डाइटिंग की है खूब सारी, 8 से 10 किलो वजन कम हो गया है, लेकिन अब फेस का ग्लो चला गया है, तो क्या कर सकती हैं?
हाँ जी। देखिए, एज भी इनकी 42 है, तो इस एज में आके भी दोबारा से हम मैं कहूँगी कि मेनोपॉजल स्टेज स्टार्ट हो जाती है, तो बहुत सारे स्पेशली women के विटामिन, मिनरल्स, कैल्शियम लॉस हो जाता है, तो इस वजह से हमारा जो चेहरे का ग्लो ख़त्म हो जाता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो उसको रीगेन करने के लिए जो फ्रेश फ्रूट है, फ्रेश फ्रूट जूसेस हैं,
जिनमें विटामिन सी की मात्रा ज़्यादा हो।
विटामिन सी है, आयरन है, इंपॉर्टेंट विटामिन मिनरल्स है, विटामिन ई भी मैं कहूँगी, जैसे हरी सब्जियाँ हैं, आजकल मौसम भी है हरी सब्जियाँ का, वो सब लें, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
घी और चीनी ना लें, बट ये कि जैसे इस मौसम में फ्रूट्स, रॉ वेजिटेबल्स का, जैसे गाजर है, चुकंदर है, टमाटो है, आपका माल्टा है, संतरा है, अनार है, इन सब का फुल यूटिलाइज़ करें।
जी। जी। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
ग्रेप्स अब आ गए हैं जिसको हम कहते हैं it's a good antioxidant और स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है।
हम्म। जी।
तो जैसे सैलड, मतलब आप ब्रेकफास्ट के टाइम पे या जैसे मिड मॉर्निंग में इसको सैलड की फॉर्म में खा सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी।
और अगर आपका जैसे वेट एकदम ठीक है तो एक दिन छोड़ के आप वेजिटेबल जूस पी सकते हैं, मतलब वेजिटेबल एंड फ्रूट जूस, जिसमें आप गाजर, टमाटर, चुकंदर है, सेब है, अमरूद है, ये सब डालेंगे तो क्या होगा, आपको जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स हैं जो आपकी स्किन के लिए ज़रूरी है वो आप अ, मतलब मिल जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी।
और साथ में मैं कहूँगी थोड़ी देर धूप में ज़रूर बैठे, क्योंकि स्किन के लिए विटामिन डी, स्किन और बोन्स के लिए मैं कहूँगी विटामिन डी भी बहुत ज़रूरी है।
जी। हम्म। हम्म, हम्म। क्योंकि विटामिन्स हमारी स्किन के लिए एक इंपॉर्टेंट रोल, वाइटल रोल अदा करते हैं, तो बहुत ज़रूरी है vitamin C, vitamin E, vitamin D सही मात्रा में आपकी body को मिलता रहे, जिससे आपके स्किन का ग्लो वापस आ जाएगा।
हाँ। हाँ जी।
अभी बात करते हैं सिमी के साथ। जी सिमी बताइए।
या मैम मेरी बिटिया थर्टीन इयर्स की हैं और मेरा बेटा सेवन इयर्स का है।
हम्म। ओके।
बिटिया बिल्कुल उस जैसे फेस पे जो उनके ग्लो होना चाहिए राइट इस एज में, वो ग्लो नहीं है उनके फेस पे क्योंकि diet एज यूजुअल जो आजकल बच्चों की है उनकी वैसी है।
हम्म। जी। हम्म।
And same is with my son, वो भी बिल्कुल कुछ ढंग से नहीं खाते हैं, उनको वही चाहिए जंक फ़ूड, चॉकलेट।
ओके। हम्म।
तो प्लीज़ बताइए कि मैं क्या करूँ।
जी। ओके, थर्टीन इयर्स की बेटी है और सेवन इयर्स का इनका बेटा है, तो क्या कर सकती हैं इसके लिए?
हाँ जी। देखिए, जैसे इन्होंने खुद ही बोला जंक फूड और चॉकलेट्स पे डिपेंड मतलब खाते हैं, तो फ़र्स्ट ऑफ ऑल मैं कहूँगी कि टोटली बच्चों को ये चीज़ें अवॉइड कीजिए क्योंकि अब दिस इज़ द एज कि बच्चे समझते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
बट ये कि थोड़ा स्ट्रिक्ट रहना ही पड़ेगा और साथ में ही इम्पोर्टेंट जैसे ये जैसे ये health शोज़ हैं, health प्रोग्राम्स हैं या मैगज़ीन्स में आपका बहुत ज़्यादा आजकल health के बारे में, diet के बारे में आता है, तो वो सब बच्चों को एक्सपोज़र होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
क्योंकि आजकल स्कूल में भी इस बात का एक्सपोज़र हो रहा है कि हाँ, कि diet कितनी इम्पोर्टेंट है।
हम्म। जी।
तो मैं कहूँगी कि घर में भी ये सी सारी चीज़ें हमें फ़ॉलो करनी चाहिए कि बच्चों को ये सब चीज़ें का एक्सपोज़र दीजिए।
हम्म, हम्म। हम्म।
साथ में ही diet का जो इम्पोर्टेंस है कि इस एज में जैसे मैंने बारी कहें कि जैसे बच्चों के लिए दूध है, फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, बहुत हर चीज़ इम्पोर्टेंट है क्योंकि जैसे-जैसे बच्चों की एज बढ़ती है, स्ट्रेस लेवल पढ़ाई का कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा बढ़ता है, तो उसको रिज़र्व करने के लिए क्योंकि देखिए बच्चों की थोड़ी नींद भी कम हो जाती है, बट अगर बच्चे के पहले रिज़र्व्स नहीं होंगे, तो बच्चे का अल्टीमेटली फेस का ग्लो भी कम होगा और साथ में साथ वो क्योंकि कंसंट्रेशन नहीं रहेगी, कॉम्पिटिशन है, जैसे एग्ज़ाम स्ट्रेस है, उसमें प्रॉपर तरीके कंसंट्रेट नहीं कर पाएँगे और इस वजह से भी वो अ, फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। हर चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट है। हम्म। जी। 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 हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। जी। जी। हम्म। हाँ, मतलब पूरी तरह से बच्चों को अगर न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलते हैं तो उनकी body का, उनके फेस का ग्लो खत्म हो जाता है।
हाँ जी। हाँ जी।
क्या हो सकती है बच्चों के लिए एक बैलेंस्ड diet, उसके बारे में doctor रश्मि बात करेंगे, लेकिन उससे पहले वक्त हो गया एक छोटा सा ब्रेक लेने का। आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए कॉल फॉर care. Specifically teenagers के लिए एक बैलेंस diet का होना बहुत ज़रूरी है, जिसके बारे में अभी हम बात करने वाले हैं doctor रश्मि से, जिसमें कि सारे मिनरल्स, सारे विटामिन और स्पेशली कैल्शियम और आयरन की मात्रा ज़्यादा मिलती रहे बच्चों को जो कि टीनेज से बिलोंग करते हैं। स्पेशली अगर गर्ल्स की बात की जाए तो एडिक्वेट मात्रा में कैलोरीज होनी भी बहुत इंपॉर्टेंट है doctor रश्मि, जैसे कि 1600 टू 2000 कैलोरीज।
हाँ जी।
तो आप क्या कहेंगे इस बारे में कि जो कैलोरीज आजकल बच्चे बर्न करने में लगे रहते हैं कि जिम ज्वाइन कर लिया या exercises को इतना फॉलो कर लिया कि खुद ही इतने स्लिम हो गए, तो क्या कहेंगे कि एक बैलेंस diet और कितनी कैलोरीज बच्चों को लेनी चाहिए?
जी, जी। देखिए, गर्ल्स की जैसे आपने बात की है तो गर्ल्स के लिए अ, 16 से 1800 तक कैलोरीज़ होनी चाहिए, बॉयज़ की 2000 तक चल जाती है, क्योंकि बॉयज़ ज़्यादा जिम जाते हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
बट अ, जो बैलेंस diet है क्योंकि क्या होता है कि लोग जिम तो जाते हैं बट फिर बैलेंस diet नहीं लेते, वो लिक्विड्स ले लेंगे या फैट बहुत ले लेते हैं, प्रोटीन इनटेक बहुत ले लेते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
तो क्या होता है कि उनका जो नेचुरल ग्लो है या नेचुरल रेजिस्टेंस है body में, immunity है, वो रिज़र्व नहीं रहती, वो स्टोर नहीं हो पाती।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो देखिए इस एज में बच्चों को जो प्रॉपर न्यूट्रिशन चाहिए जैसे कैल्शियम है, विटामिन सी है, आयरन है।
हम्म। कैल्शियम, विटामिन सी और आयरन कैसे मिल सकता है बच्चों को बैलेंस diet से, इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन अभी बात करते हैं दीपिका के साथ। जी दीपिका बताइए। Hello, Good afternoon, बताइए।
Good afternoon ma'am.
मैम मेरा एज थर्टी सिक्स है और मेरा, मैं दिखने में तो मोटा मोटा हूँ पर बहुत वीक लगता है मेरे को, अंदर ही अंदर पूरा थोड़ा सा काम करती हूँ तो थक जाती हूँ।
हम्म हम्म। ओके। जी।
और मेरा स्किन जो है पूरा ड्राई हो जा रहा है, खुजली हो रहा है, पैर के नीचे भी पाँव में खुजली हो रहा है और पूरा स्किन डिजीज मेरे को जल्दी हो जाता है।
हम्म। हम्म।
तो उसके लिए मैं क्या diet लूँ और क्या अवॉइड करूँ, थोड़ा बताइए।
ओके, किस तरह की diet ले सकती हैं? स्किन में इनके खुजली रहती है, ड्राइनेस है और साथ में मोटी दिखती हैं लेकिन जल्दी थक जाती हैं, काम करती हैं, तो क्या करें?
हुँ। एक तो मैं कहूँगी कि इनको अपना ब्लड टेस्ट कराना चाहिए, क्योंकि क्या होता है कि कई बार थायराइड की वजह से भी या हीमोग्लोबिन के क- कम की वजह से भी क्या होता है थकान महसूस होती है।
हम्म हम्म। जी।
क्योंकि हमारी जब body में प्रॉपर न्यूट्रिशन या प्रॉपर जैसे ब्लड सप्लाई नहीं होती या कोई भी हार्मोनल डिस्टर्ब हो जाता है यानी अन अनबैलेंस हो जाता है, तो उसकी वजह से भी हमारी body में थकान महसूस होती है।
हम्म हम्म। जी, हम्म।
और जैसे कि ड्राई स्किन रहती है तो इनको एक तो लिक्विड्स बहुत लेने चाहिए इन The form of जैसे वाटर है, नारियल पानी है, नींबू पानी है, फ्रेश जूसेस हैं और डी हाँ, डिटॉक्सिफाई भी होते हैं, थोड़ा-सा जो नेचुरल अ, मैं कहूँगी कि ऑयल जो body में होता है, वो भी थोड़ा-सा आता है और अपनी body में खूब अच्छे मॉइस्चराइज़र या मैं कहूँगी तेल या घी की मालिश करें।
हम्म। जी। हम्म हम्म। बिकॉज़ इससे body डिटॉक्सिफाई होती रहती है। हम्म। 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 जी। जी।
दिन में 2-3 बार क्योंकि मौसम भी थोड़ा खुश्क है, तो ब- कई जिनकी ड्राई स्किन होती है उनकी फर्दर और ड्राई हो जाती है।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
तो नहाते हुए भी, रात को सोने से पहले भी, दिन में भी मतलब कम से कम 3 से 4 बार अपनी body की ज़रूर ऑयलिंग ऑयल से मसाजिंग करें।
मसाज करें।
हाँ जी।
Okay, that is very important.
हुँ।
अभी बात करते हैं हम रेशमा के साथ। जी रेशमा बताइए, क्या सवाल है आपका? हेलो।
जी हेलो।
जी बताइए रेशमा।
नमस्कार।
नमस्कार, बताइए।
जी मैं ये पूछना, मैं डायबिटिक हूँ और ये मालूम करना चाहती हूँ कि मैं च्यवनप्राश ले सकती हूँ और ये बॉर्नविटा मेरी 52 है।
हम्म। हम्म। एज कितनी है आपकी रेशमा? 52 इयर्स की हैं, ओके।
जी, और मैं बॉर्नविटा ले सकती हूँ। और मेरा एक और छोटा सा सवाल है कि मैं सिंघाड़ा कच्चे जो आता है वो ले सकती हूँ या नहीं?
हम्म। हम्म।
या आप मुझे
ओके, डायबिटिक पेशेंट है, 52 इयर्स की हैं, च्यवनप्राश, बोनवीटा या ये जानना चाहते हैं कि और कौन-कौन सी चीज़ें ले सकती है, सिंघाड़ा ले सकती हैं कच्चा?
हाँ। देखिए बॉर्नवीटा तो न- मैं कहूँगी कि नहीं ले सकती क्योंकि उसमें शुगर कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है, डायरेक्ट शुगर ही होती है उसमें।
हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म।
च्यवनप्राश अपने देखिए क्योंकि मो-, मोस्टली लोग च्यवनप्राश प्राश लेते हैं मॉर्निंग में, तो अगर इनकी नॉर्मल फास्टिंग शुगर नॉर्मल है, मतलब जो डायबिटिक एक होनी चाहिए, तो रोज़ ये एक चम्मच ले सकती हैं चाय के साथ, फिर उसके साथ बिस्किट या रस या ये सब ना लें।
हम्म। जी। हम्म। ओके।
और दिन में भी मैं कहूँगी कि इसके बाद एक ही फ्रूट ले, अगर च्यवनप्राश खाना चाह रही हैं तो।
हम्म।
सिंघाड़ा ये ले सकती हैं।
ओके, रेनू से बात करेंगे अभी हम।
हम्म, फ्रूट।
जी रेनू बताइए, क्या सवाल है आपका? लगता है हमारा संपर्क उनसे टूट गया है। बहुत से लोगों को मिथ रहता है कि अगर हम ये खाएंगे तो ऐसा हो जाएगा, वो खाएंगे तो ऐसा हो जाएगा, और स्पेशली teenagers के लिए मैं आज बात कर रही हूँ, तो क्या बैलेंस diet हो सकती है, किस तरह से अपनी diet को वो डिवाइड कर सकते हैं तीन हिस्सों में, ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर, और इनफैक्ट स्नैक्स के भी बहुत शौकीन होते हैं, तो क्या खा सकते हैं?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। देखिए इस एज में ब- जैसे बच्चों के लिए कैल्शियम, आयरन और विटामिन सी ज़रूरी है, तो कैल्शियम में हम मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट से मिलता है, तो कम से कम 3 पाव यानी 750 एमएल हमें दूध या दूध की बनी चीज़ें लेनी चाहिए।
हम्म। हम्म। जी। जी।
दूध ले सकते हैं, जैसे इस एज में आके बच्चे दूध नहीं पीते, तो दूध नहीं लेते कोई बात नहीं, पनीर ले लें घर का, दही ले लें, कस्टर्ड खा हाँ, कस्टर्ड ले सकते हैं, सूजी की खीर ले सकते हैं, चावल की खीर ले सकते हैं, किसी भी फॉर्म में दूध लेना है इनको।
हम्म। हम्म। डेयरी प्रोडक्ट्स। हम्म। ओके। जी। हम्म।
और फिर कैल्शियम और आयरन के लिए विटामिन जैसे स्प्राउट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्प्राउट्स भी एक ऐसी चीज़ है, या जैसे बॉयल चना है कि बच्चे को अगर जैसे चटपटा खाने के शौकीन है तो उसमें वही खीरा, प्याज, टमाटर डाल के या थोड़ा अनार डाल के अच्छा सा सैलड बना लें।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी। जी।
तो
चलिए चटपटा सुनकर तो मेरे मुंह में भी पानी आ रहा है, लेकिन इसके अलावा और क्या कर सकते हैं बच्चे teenagers, इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले ज्योति हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। जी ज्योति बताइए।
हेलो, good afternoon ma'am.
जी बताइए। A very good afternoon Jyoti, बताइए।
मैम मेरी बेटी है पंद्रह साल की, लेकिन वो ओवरवेट है और अभी उसकी प्रॉब्लम ये है कि पीरियड्स भी रेगुलर रहते हैं और कॉन्स्टिपेशन भी बहुत रहती है, जिसके साथ ब्लड भी आता है।
हम्म। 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 हम्म, ओके।
तो अब मैं उसके लिए क्या diet दूं, क्योंकि अभी पढ़ने का भी टाइम है और जिम ज्वाइन नहीं कर सकती वो।
जी, आपके सवाल का जवाब हम जरूर देंगे, लेकिन उससे पहले हमारे शो पर वक्त हो गया एक छोटा सा ब्रेक लेने का। आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए कॉल फॉर care. Teenagers एक लिमिट पर आकर इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं, तभी वो रॉन्ग फूड का सिलेक्शन कर लेते हैं। चॉइस ऑफ फूड जो है वो थोड़ी गलत हो जाती है। जैसे कि शुरुआत में doctor रश्मि ने कहा कि या तो वो पूरी तरह से जंक फूड पे डिपेंड करते हैं या फिर उनको डाइटिंग करनी होती है बिकॉज उनको स्लिम, ट्रिम, फिट और फाइन दिखना होता है। लेकिन पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अपने बच्चों का खास ख्याल रखें। इनफैक्ट अगर आप वर्किंग लेडी भी हैं तो बहुत ज़रूरी है आपके लिए कि आप घर और अपने काम दोनों को बैलेंस करके चलाएं, जिससे आपके बच्चों की सेहत बिल्कुल भी अफेक्ट ना हो और आपको भी इससे बहुत खुशी होगी, I am sure. Break में जाने से पहले doctor रश्मि, ज्योति ने हमसे सवाल किया था कि उनकी बेटी है 14 इयर्स की, उनके पीरियड्स भी इरेगुलर रहते हैं और वो ओवरवेट भी हैं, इसके लिए किस तरह की diet अपनी बेटी को दे सकती है?
हम्म। हम्म। देखिए ओवरवेट है तो मैं कहूँगी इस टाइम पे अगर ये अपना थायराइड चेक करा लें तो बहुत अच्छा है, क्योंकि इस टाइम पे जैसे हार्मोनल चेंजेस बहुत होते हैं तो कई बार teenagers को इस एज में थायराइड की प्रॉब्लम हो जाती है, जिससे वेट भी ज़्यादा रहता है और पीरियड्स भी इरेगुलर हो जाते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तो अगर तो थायराइड लेवल इनका नॉर्मल है तो इनको अपनी diet पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे जंक फूड एकदम ना लें और साथ ही साथ शुगर है, ऑयल इनटेक है वो ना लें, फ्रूट्स है, वेजिटेबल्स हैं, मिल्क तो लेना ही है बट मिल्क डबल टोन लें, फुल क्रीम ना लें और टाइम पे खाएं।
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म।
एंड वॉक, जैसे इन्होंने बोला जिम में नहीं जा सकती, बट एक यहाँ घर में तो एटलीस्ट वॉक कर सकती है।
हम्म, हम्म, हम्म। क्योंकि खाने पीने के लिए या फिर वॉक करने के लिए, excercise करने के लिए एक शेड्यूल का बनाना बहुत जरूरी हो जाता है हमारे लिए।
शेड्यूल हाँ। नहीं बट देखिए कई बच्चे क्या होता है कि पढ़ते हुए भी चलते हैं, जैसे रीडिंग है और वो घर पे आप इजीली कर सकते हो, क्योंकि जिन जो बच्चे वाकई बहुत कॉन्शियस होते हैं अपनी health को लेके भी, जो जिम नहीं जा सकते, excercise नहीं कर सकते, बट मैंने देखा है कि वो जो रीडिंग है, रीडिंग है वो चलते हुए करते हैं।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। बहुत डेडिकेटेड होते हैं।
तो इससे क्या होता है कि क्या होता है कि रीडिंग की रीडिंग हो जाती है और आपकी जो अ, एक्स्ट्रा कैलोरीज आपने ली है या नॉर्मल वो भी बर्न हो जाती है।
हम्म। वो भी बर्न हो जाते हैं। एक एसएमएस हमारे पास आया, जानना चाहती हैं कि एक Healthy Diet क्या हो सकती है। मोनिका है, एज नहीं इन्होंने अपनी दी है।
देखिए Healthy diet तो वही है जैसे कि आ, मैंने मतलब बहुत बार बोल चुकी हूँ कि फाइव फूड ग्रुप्स को इंक्लूड करना चाहिए, टाइम पे खाना चाहिए, three large meals, two small meals, gaps नहीं होना चाहिए मील्स के बीच में और फ्रीक्वेंट मील्स नहीं होने चाहिए, जंक फूड है, एरेटेड ड्रिंक्स हैं, स्वीट्स हैं, ये बहुत अवॉइड करना चाहिए।
जी, जी। जी। हम्म। हम्म, फ्रीक्वेंट मील्स लेने चाहिए। हम्म। इन सबको अवॉइड करना अच्छा रहता है।
देखिए जी, मैं कहती हूँ कि छः दिन आप प्रॉपर diet फॉलो कीजिए और सेवन्थ डे अपने आपको पार्टी योरसेल्फ। बस अगर आप फिट एंड फाइन रहना चाहती हैं तो जो छः डे है नॉर्मल बैलेंस diet ले, वॉक इंक्लूड करें, excercise इंक्लूड करें और हाँ 12 से 15 ग्लास पानी ज़रूर लें और सात सातवें दिन अपने आप को आप पार्टी कर सकते हैं, जो मर्जी खा सकते हैं जहाँ, क्योंकि आप एक दिन में कितना खा लेंगे, क्योंकि अगर आप आपकी will power बहुत ही स्ट्रांग है तो ऑब्वियस आप उस दिन भी थोड़ा कम ही खाएंगी अपने टेस्ट बड्स को, क्योंकि देखिए टेस्ट बड्स को बहुत ज़्यादा लोग कंट्रोल नहीं कर सकते हैं।
ओके। जी। हम्म। जी। जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ठीक है, अपने आप चॉइस का भी खाएं खाएं और साथ ही साथ बैलेंस diet भी फॉलो कीजिए।
हम्म। क्योंकि फ्लेवर होना भी बहुत ज़रूरी है, कब कितनी हद तक इंसान डाइटिंग कर सकता है, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि एक फ्लेवर्ड खाना, टेस्टी खाना आपको मिलता रहे।
ऑब्वियस है। हाँ जी।
लेकिन साथ ही साथ ये भी बहुत ज़रूरी है कि आप उस खाने को ओवर ईट ना करें, because over eating is bad for health. एक और एसएमएस हमारे पास है, 18 इयर्स की हैं, ये जानना चाहती हैं, नेहा है कि पियर शेप body इन्हें कैसे मिल सकती है, क्या diet हो सकती है इसके लिए?
देखिए पर्टिकुलर body शेप के लिए हम कहते हैं कि excercise होनी चाहिए एंड पियर शेप body मैं मेरे को नहीं समझ आता इस एज में उनको क्यों चाहिए, क्योंकि ये एज पियर शेप body की है नहीं।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
इस एज में तो यही होता है कि हम नॉर्मल रहें।
लेकिन आजकल मुझे लगता है बॉलीवुड मूवीज देख देख के बच्चे बहुत इंस्पायर हो रहे हैं कि हमें भी ऐसी body चाहिए।
हाँ, वो ए, ए, क्या पता इनका आगे का एम हो मॉडल बनना, क्योंकि जो मोस्टली मॉडल बनना चाहते हैं या फिल्म लाइन में जाना चाहते हैं, ड्रामा लाइन में जाना चाहते हैं, उनको स्पेशली गर्ल्स को पियर शेप body चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
तो इसके लिए मैं कहूँगी कि ठीक है, उस पर्टिकुलर पोर्शन की excercise करनी बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
एंड diet में ऐसा कुछ नहीं है, diet में ये है कि नॉर्मल बैलेंस diet लें, excercise करें एंड Positive सोचिए।
जी। चलिए, Positive सोचना आपके लिए बहुत ज़रूरी है नेहा, because एक Positive सोच आगे चलकर हमें लॉन्ग रन में बहुत पे करती है।
<laughs>
अभी बात करते हैं सीमा के साथ। जी सीमा बताइए। Hello, a very good afternoon Seema.
Good afternoon ma'am. Good afternoon ma'am.
Hello.
मेरा बेटा है पाँच साल का,
हम्म।
जिसकी आंखें बहुत कमज़ोर है, मतलब वो पावर के चश्मे लगाता है टू पॉइंट टू फाइव, तो उसकी diet के लिए कुछ बताएं और प्लस वो अस्थमा पेशेंट भी है।
जी। ओके, क्या कर सकती हैं इसके लिए?
देखिए आंखों के लिए तो सबसे ज़रूरी है कि इस सीज़न में गाजर, आंवला, चुकंदर इन सबको प्रॉपरली यूटिलाइज़ करें।
हम्म, हम्म।
जैसे गाजर का दूध ले सकते हैं, गाजर का हलवा ले सकते हैं, गाजर की परांठी बना के ले सकते हैं और diet में आंवला ज़रूर लें।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
और जो सफ़ेद काली मिर्च है उसको रात को पानी में भिगो के सुबह एक चम्मच घी को पिघला कर वो और हल्की सी थोड़ी हल्दी, मतलब पिंच ऑफ हल्दी एंड थोड़ा सा अगर शहद ले सकते हैं, इन सबको मिक्स करके एक चम्मच ज़रूर लें।
हम्म। हम्म, हम्म। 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 हम्म।
एंड मैं कहूँगी कि हाँ, बादाम भिगोए रोज़ पाँच लें और एक दिन छोड़ के बादाम के साथ अखरोट ज़रूर लें।
हम्म, हम्म। जी।
और गाजर, आंवला, चुकंदर इसकी प्रिपरेशन ज़रूर लें। जैसे आजकल हरी सब्जियां भी आई हुई हैं, मेथी है, बथुआ है, पालक है, साग है, इन चारों में से कोई ना कोई चीज़ एक ज़रूर दे।
जी। हम्म, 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 हम्म।
जैसे परांठा दे सकते हैं, सब्जी बना के दे सकते हैं, बथुए का रायता बना के दे सकते हैं, पालक के पकोड़े हैं या पालक का चीला है, ये दे सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म। जी।
और दूध इनको बहुत अच्छी मात्रा में लें।
ज़्यादा से ज़्यादा हरी सब्जियां देनी है, दूध देना है।
हाँ जी, और हाँ जी, और साथ में किसी आई स्पेशलिस्ट को दिखा के excercise आइज़ की कराएंगे करेंगे तो बहुत ही इसको मतलब फ़ायदा होगा।
हम्म। जी, जी। जी, मैं चाहूँगी doctor रश्मि, वैसे वक्त हमारे पास बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन ब्रीफली आप हमारे teenagers जो बच्चे हैं उन्हें बताएं कि वो किन बातों का ख्याल रख सकते हैं अपनी diet लेते वक्त।
देखिए, एक तो मैं ये कहूँगी कि जंक फूड अवॉइड करें, साथ में ही टाइम पर खाएं और दूसरे पीयर प्रेशर पे ना आए, क्योंकि हर body अलग रिस्पॉन्ड देती है।
जी। जी।
जो आपका मन है आप वो खाओ, बट साथ ही साथ कैलोरीज का ध्यान रखें।
हम्म।
ये नहीं कि हाँ मेरी फ्रेंड नहीं कुछ खाती मैं भी नहीं खाऊंगी, नहीं।
जी।
कैल्शियम, विटामिन ए जैसे milk and milk products, fruits and vegetables time पर खाएं।
hmm. hmm. हम्म।
और ये मत सोचिए मुझे पढ़ना है, पढ़ते पढ़ते भी लोग खा सकते हैं।
जी।
एंड प्रॉपर सर्विंग्स लें, मतलब ये नहीं कि अगर आपको ज़्यादा भूख लगी तो चार पांच रोटी खा लें और फिर अगले दिन कुछ ना खाएं।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
नहीं, जो नॉर्मल रूटीन diet है, जो आप जिस तरह से आपकी मदर्स आपको बता रही हैं उसी तरह से फॉलो कीजिए, दूसरों की बातों में ना आए।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। चलिए, दूसरों की बातों में ना आए, बहुत अच्छा आपने कहा। आप यहाँ पर आए इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया doctor Rashmi.
You are welcome.